नमस्कार दोस्तों, मैं mansharam verma आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SMStudyguru पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे लेखपाल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण अपडेट निकल के आ रही हैं, उनको डिस्कस करेंगे। साथ में यहाँ पे पीईटी का रिजल्ट उसके बारे में कंप्लीट चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कम समय में सटीक जानकारी आपको चैनल के माध्यम से समय समय पर प्राप्त होती रहती है। सबसे पहले अगर हम बात करें लेखपाल के हाईकोर्ट की अपडेट के बारे में, तो यहाँ पे आज जो है हायरिंग थी और हायरिंग में क्या हुआ है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। साथ में यहाँ पे कट ऑफ, कट ऑफ को लेकर कई जो है स्टूडेंट्स का संशय है, तो उसको भी हम यहाँ पे दिखा देंगे। और एक जो सबसे मेन पॉइंट निकल के आ रहा है कि कितने गुना बच्चों को dv में बुलाया जाएगा, ये हम आपको विद प्रूफ बताने वाले हैं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि जिनके भी मन में डाउट आ रहे हैं लेखपाल से संबंधित वो क्लियर हो जाए। साथ में यहाँ पर बात करेंगे पीटी के नॉर्मलाइजेशन में किस शिफ्ट में नंबर बढ़े हैं और रिजल्ट आपको कब तक देखने को मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले अगर हम लेखपाल के स्टेटस की बात करें तो यहां पे आज सुनवाई थी 24 जनवरी को। 24 जनवरी को आज जो है सुनवाई थी और सुनवाई में क्या हुआ है ये, ये केस के बारे में हम पहले भी बता चुके हैं, कई बार बता चुके हैं कि यहाँ पे सिविल रिट थी और यहाँ पे सिंगल बेंच में सुनवाई थी। आज जो है सुनवाई थी, लेकिन ये अब सुनवाई नेक्स्ट डेट के लिए पोस्टपोन कर दी गई है, यानी कि अब जो है सुनवाई 6 फरवरी को होगी। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि 6 फरवरी को जो है आपकी डेट अब लग चुकी है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया था कि आपका जो रिजल्ट है वो मार्च से पहले नहीं आएगा, उसके लिए ट्विटर कैंपेन भी किया गया, सब कुछ जो है हम लोग कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे कई चीजें देखने को मिल रही हैं और उसकी वजह से यहाँ पे मार्च से पहले आपका रिजल्ट देखने को नहीं मिलेगा। इसीलिए जो है कोर्ट में भी जो है डेट पे डेट जो है आपको मिल रही है। तो 6 फरवरी अब नेक्स्ट सुनवाई होगी, उसमें क्या होगा हम बता देंगे आपको। इस सुनवाई में दो क्वेश्चन पे जो है अपडेट थी कि पूरा वाला क्वेश्चन और उज्ज्वला वाला क्वेश्चन पे जो है सुनवाई होनी थी, जो कि अब 6 तारीख को होनी है। नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पीटी का रिजल्ट आखिर में जो है आज आने वाला था, आपका क्यों नहीं देखने को मिल रहा है। देखिए रिजल्ट किसी भी टाइम अपलोड हो सकता है, आपको उसके लिए टेंशन नहीं लेनी है। आप लोग पता नहीं क्यों परेशान है कि पीटी का रिजल्ट आखिर में कब आएगा। देखिए इंपॉर्टेंट ये है कि वैकेंसी कब आएगी, पीटी 2022 के थ्रू अब वैकेंसी देखने को कब मिलेगी, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट होना चाहिए। बाकी रिजल्ट जब भी आएगा आप लोग देख पाएंगे, हमने बता ही दिया है कि आपको 25 से पहले रिजल्ट देखने को मिल जाएगा और ज्यादातर संभावित है कि आज जो है रिजल्ट अपलोड होगा या फिर नहीं तो कल हो जाएगा, तो इसके लिए परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि कितने गुना बच्चे जो है बुलाए जाएंगे dv के लिए, तो उसके लिए देखिए 8085 जगह थी और इसको हम जो है कैसे हमें पता लगा कि कितने गुना बच्चे बुलाए जाएंगे, तो ये आप जो है यूडीए और एलडीए के रिजल्ट से जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। यूडीए एलडीए की वैकेंसी अगर हम बात करें तो टोटल 76 वैकेंसी थी और 76 वैकेंसी के थ्रू यहाँ पे एक सौ नवासी स्टूडेंट्स को बुलाया गया, यानी कि लगभग यहाँ पे 2.5 गुना स्टूडेंट्स को बुलाया गया था dv के लिए। तो इसी के वजह से आपको इस बात को समझना चाहिए कि यहाँ पे टोटल 8085 वैकेंसी है और उसमें से अगर हम बात करें कितने नंबर आप एप्लीकेंट जो है पेपर को दिए हैं तो 2,12,000 स्टूडेंट्स दिए हैं। तो इसमें को 2.5 गुना से अगर हम गुणा करेंगे तो 2.5 सीधे आपका निकल के आएगा तो यहाँ पे 20,212 स्टूडेंट्स हो जाएंगे। तो 20,000 एक बड़ी संख्या होती है, उसी को देख करके हमने कट ऑफ भी आपको बताई थी। एक बार हम फिर से आपको कट ऑफ दिखा देते हैं, यही कट ऑफ आपको देखने को मिलेगी और आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जितनी वैकेंसी है, जैसे कि अभी आरओ का रिजल्ट आया है, इससे पहले जो है बंदरोगा, सॉरी यहाँ पे दरोगा, दरोगा भर्ती जो एसआई भर्ती हुई थी, दरोगा भर्ती जो है यहाँ पे फाइनल होने वाली है, वो भी फाइनल हो जाएगी। और, अ, सीजीएल और यहाँ पे रेलवे दो वैकेंसी महत्वपूर्ण जो है, अ, फाइनल होंगी एनटीपीसी की और यहाँ पे सीजीएल की, इसमें भी स्टूडेंट्स जो है काफी मात्रा में चले जाएंगे। और साथ में यहाँ पे जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी भी खाली हो जाएगी। तो यहाँ पे अगर आपको dv के लिए बुला लिया जाता है तो कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन के चांस 80% बन जाएंगे। ये मैं पहले से बताते हुए आ रहा हूं और यही आप भी मैं जो है कह रहा हूं। नेक्स्ट यहाँ पे हम कट ऑफ की बात करेंगे। ये लेखपाल की कट ऑफ है, आप इसका स्क्रीनशॉट जो है अपने पास जरूर रखिएगा। और अगर इतने नंबर आपके बन रहे हैं तो ये आपके फाइनल जो लिखे हुए हैं ये फाइनल सिलेक्शन के लिए हो जाएंगे। तो ये सब कुछ जो हमने बता दिया है, पहले भी हम कई बार चर्चा कर चुके हैं। इसी प्रकार से अपडेट लेने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए और वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.